बच्चों, आज जो हम पेपर सॉल्व करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, वो पेपर है कक्षा दसवीं का। ये एक प्रैक्टिस सेट पेपर है और सामाजिक विज्ञान विषय से है ये प्रैक्टिस सेट पेपर। तो आज इस वीडियो में हम प्रैक्टिस सेट पेपर को जो सेकंड टर्म का है, आपका जो एग्ज़ाम में आने वाला है, उससे रिलेटेड ये प्रैक्टिस सेट पेपर है, जिसे आज हम क्लास में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो वीडियो आप बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बेटा, इसलिए सभी बच्चे वीडियो को पूरा देखेंगे। जो बच्चे चैनल से नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और दूसरे बच्चों को शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा आप लोगों को मैंने बताया कि ये सामाजिक विज्ञान विषय का प्रैक्टिस सेट पेपर है। यहाँ पे आपको 40 नंबर का दिया हुआ है, ठीक है, और दो घंटे का है, बिल्कुल वैसे ही पेपर जैसे आप लोगों को एग्ज़ाम में आएगा, ठीक है। तो इसके ये देखिए सामान्य निर्देश यहाँ आपको दिए हुए हैं, ठीक है। हम सीधा क्वेश्चंस पे चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन जैसे यहाँ पर सेक्शन ए में दिया हुआ है, जिसमें पहले प्रश्न में पूछा गया है, नमक पर कर और उसके उत्पादन पर सरकारी इजारेदारी को महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश शासन का सबसे दमनकारी पहलू क्यों बताया, ठीक है। ये दो नंबर में हमसे पूछा गया है, तो इसके आंसर को देखते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने इसका आंसर है, उत्तर नंबर एक, देश को एकजुट करने के लिए महात्मा गांधी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। वायसराय इरविन, ठीक है, ये इरविन है, इरविन को लिखे पत्र में उन्होंने 11 मांगों में से नमक कर को समाप्त करने की मांग भी रखी। नमक का अमीर गरीब सभी इस्तेमाल करते थे और वह जनता का एक अभिन्न अंग था, ठीक है। तो ये है आपका उत्तर नंबर एक, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। आगे प्रश्न नंबर दो में हमसे पूछा है, मान लीजिए आपको दिल्ली से कलकत्ता आपातकालीन चिकित्सकीय सहायता हेतु जाना है, इस प्रकार की आपातकालीन चिकित्सा परिस्थितियों में परिवहन का कौन सा साधन आपके लिए अधिक उपयुक्त होगा और क्यों होगा। तो ये दो नंबर में पूछा गया है, तो देखते हैं इसके उत्तर को, चलते हैं इसके उत्तर पे। तो ये आप बच्चों के सामने है उत्तर नंबर दो। तो वायु परिवहन की बात की गई है। वायु परिवहन है जो सबसे उत्तम है, क्योंकि वायु मार्ग के द्वारा लंबी दूरी एक स्थान से दूसरे स्थान तक कम समय में जो है यहाँ पर पहुँचा जा सकता है। तो वायु परिवहन क्या है, ये एक सर्वोत्तम परिवहन है अगर हमें लंबी दूरी का फासला तय करना है, ठीक है। तो सेकंड का जो उत्तर है वायु परिवहन, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। आगे प्रश्न नंबर तीन में आपको क्या कर रहा है, आपको मिलान के लिए कहता है, जिसमें स्तंभ का और स्तंभ खा दिया है। यहाँ पर राजनीतिक दल दिए हुए हैं और यहाँ पर बताया गया है कि वो राजनीतिक दल राष्ट्रीय है या गैर सरकारी संस्थान है या क्षेत्रीय दल है, ठीक है। तो हमें मैचिंग करनी है। तो अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय जनता दल की, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, आर जे डी, राष्ट्रीय जनता दल, ठीक है। ये लालू प्रसाद यादव वाली पार्टी है जो बिहार से बिलोंग करते हैं। तो ये क्या है, ये एक क्षेत्रीय दल है, ठीक है, जिसे हम राज्य दल भी कह सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सेकंड नंबर पर ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, तो ये कहाँ से बिलोंग करती है, ये है वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल कलकत्ता से बिलोंग करती है ये पार्टी, ठीक है। और ये क्या है, ये एक राष्ट्रीय दल है, ठीक है प्यारे बच्चों। और इसकी जो हेड है पार्टी की वो है ममता बनर्जी, ममता बनर्जी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर चार में पूछा गया है हमसे, कहता है बताइए आप निम्नलिखित में से किस स्रोत से ऋण लेना पसंद करेंगे और क्यों। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर हमें ब्याज की दर बता रखी है अनिश्चित है, समय अवधि अनिश्चित है, ऋण वापसी की प्रक्रिया अनिश्चित है। ठीक है, एक स्रोत तो हमें यहाँ दिया हुआ है और दूसरा स्रोत हमें दिया हुआ है ब्याज की दर निश्चित है, समय अवधि निश्चित है और ऋण वापसी की प्रक्रिया निश्चित है। तो इन दोनों स्रोतों में से हम किस स्रोत से ऋण लेना पसंद करेंगे? तो इसका सही उत्तर है वो है बेटा स्रोत दूसरा। ठीक है, तो दूसरे स्रोत से हम ऋण लेना जो है पसंद करेंगे क्योंकि यहाँ पर सभी चीज़ें जो है वो निश्चित दी गई है, ब्याज की दर निश्चित दी गई है, समय अवधि निश्चित दी गई है और ऋण वापसी की प्रक्रिया भी निश्चित दी गई है। ठीक है, तो चौथे का जो सही उत्तर होगा वो है स्रोत दूसरा। ठीक है प्यारे बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। आगे प्रश्न नंबर पाँच में देखिए हमसे कहता है पर्यावरणीय निम्नीकरण को रोकने के कोई दो उपाय बताइए, और ये भी दो नंबर में हमसे पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए इसके उत्तर को देखते हैं, हम चलते हैं इसके उत्तर पे। तो ये आपके सामने उत्तर नंबर पाँच है प्यारे बच्चों। तो जैसे कि फर्स्ट पॉइंट हमें दिया है विभिन्न प्रक्रियाओं में जल का न्यूनतम उपयोग और जल का पुनर्चक्रण और पुनः उपयोग। ठीक है, तो जल चक्र का जो है जल का हम पुनर्चक्रण करेंगे और पुनः उपयोग करेंगे और कम से कम जल का जो है न्यूनतम उपभोग करेंगे, उपयोग करेंगे। ठीक है, इसके बाद जल की आवश्यकता हेतु वर्षा जल संग्रहण करेंगे, जैविक प्रक्रियाओं द्वारा द्वितीय शोधन करेंगे। ठीक है, तो इसमें शोधन भी आ जाता है, इसमें जल संग्रहण भी आ जाता है और जल का पुनर्चक्रण भी आ जाता है। तो ये है आपका उत्तर नंबर पाँच प्यारे बच्चों। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। आगे प्रश्न नंबर छः में हमसे पूछा गया है, कहता है प्रश्न नंबर छः में विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश के उदारीकरण से आप क्या समझते हैं? और अथवा में एक प्रश्न और है, वैश्वीकरण की प्रक्रिया में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की भूमिका का विश्लेषण कीजिए। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये तीन नंबर में हमसे पूछा गया है। तो इसके उत्तर पर देखते हैं हम। तो ये आपके सामने उत्तर नंबर छः है प्यारे बच्चों। ठीक है, तो इसमें देखिए जैसे फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, व्यापार अवरोधक आयात पर कर लगाकर का उपयोग हिंदी का प्रयोग सरकारी विदेशी व्यापार में वृद्धि या कटौती के लिए कर सकती है। दूसरा, उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत सरकार में विदेशी व्यापार। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन में देखिए, जैसे यहाँ उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत में विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश पर से अवरोधों को हटा दिया गया है। इसका अर्थ यह है कि वस्तुओं पर का आयात निर्यात सुगमता से किया जा सकता है। ठीक है, तो अवरोधों को जब हम विदेशी व्यापारों पर से हटा देते हैं तो आयात निर्यात जो है बहुत आसानी से किया जाता है और विदेशी कंपनियां भारत में कार्यालय और कारखाने स्थापित कर सकती है। ठीक है, इसके बाद थर्ड पॉइंट दे रखा है हम। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है सरकारों द्वारा अवरोध एवं प्रतिबंध हटाने की प्रक्रिया उदारीकरण के नाम से जानी जाती है। ठीक है, इसके बाद अगला पॉइंट इसमें हमें बताया गया है, यहाँ पर देखिए बताया गया है, व्यापार के उदारीकरण से व्यवसायियों को मुक्त रूप से निर्णय लेने की अनुमति मिलती है। वह क्या आयात या निर्यात करना चाहते हैं, सरकार पहले की तुलना में कम नियंत्रण करती है और इसीलिए इसे उदार किया गया गया है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे देखिए बच्चों, बहुराष्ट्रीय कंपनियां केवल वैश्विक स्तर पर ही अपना उत्पाद नहीं बेच रही हैं, ठीक है, बेच रही हैं, बल्कि अधिक महत्वपूर्ण यह है कि वस्तु और सेवाओं का उत्पादन विश्व स्तर पर भी कर रही है। ठीक है, तो ये बहुराष्ट्रीय कंपनियों, ये वाला जो प्रश्न है आपका, ये अथवा वाला है, यहाँ से जो अथवा में पूछा गया है। ठीक है, तो और इसका अथवा में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के बारे में हमसे पूछा गया था कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के बारे में बताना है हमें। ठीक है, तो थर्ड पॉइंट, सेकंड पॉइंट इसका यहाँ से है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा विदेशी निवेश किया जा रहा है। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ क्या करती हैं, जो विदेश की जो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ होती हैं वो हमारे देश में निवेश करती हैं, क्योंकि उन्हें व्यापार करने की अच्छी कंडीशन यहाँ मिल जाती है, उन्हें सस्ते श्रमिक मिल जाते हैं, ज़मीन मिल जाती है, पूंजी उनके पास होती है और इस तरीके से वो व्यापार का एक अच्छा एक एक प्लेटफॉर्म तैयार कर लेती हैं जहाँ से ये ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ दूसरे देशों में व्यापार करती हैं। ठीक है, इसके बाद बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ छोटे छोटे उत्पादकों को उत्पादन का ऑर्डर भी देती है। ठीक है, तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों से फ़ायदा ये होता है कि जितनी ज़्यादा बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ देश में लगाई जाती हैं उससे हमारे देश की इकनॉमी में भी फ़र्क पड़ता है, इकनॉमी बढ़ती है। ठीक है, और दूसरे देशों के साथ जिस देश की बहुराष्ट्रीय कंपनी मल्टीनेशनल कंपनी हमारे देश में लगती है उसके देश उस देश के साथ हमारे रिश्ते भी मजबूत होते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न पर देखते हैं। आगे प्रश्न नंबर सात में हमसे पूछा गया है, असहयोग आंदोलन शहरों में धीरे धीरे मंद क्यों पड़ने लगा, स्पष्ट कीजिए। ठीक है, ये तीन नंबर में हमसे पूछा गया है, तो चलिए इसके उत्तर को देखते हैं हम। तो यहाँ पर इसका उत्तर आप देख पा रहे हैं, उत्तर नंबर सात, कुछ समय के बाद असहयोग आंदोलन शहरों में धीमा पड़ने लगा क्योंकि खादी का कपड़ा मिलों में भारी पैमाने पर बनने वाले कपड़ों के मुकाबले प्राय महंगा होता था और गरीब उसे खरीद नहीं सकते थे। जो खादी का कपड़ा बनता था वो बहुत महंगा होता था और गरीब व्यक्ति उसे खरीद नहीं सकता था। इसके बाद वैकल्पिक भारतीय संस्थानों की स्थापना जरूरी थी ताकि ब्रिटिश संस्थानों के स्थानों पर उनका प्रयोग किया जा सके। थर्ड पॉइंट, लेकिन वैकल्पिक संस्थानों की स्थापना की प्रक्रिया बहुत धीमी थी, फलस्वरूप विद्यार्थी और शिक्षक सरकारी स्कूलों में लौटने लगे, वकील दोबारा से सरकारी अदालतों में दिखाई देने लगे। ठीक है, ये है इसका उत्तर नंबर सात। ठीक है मेरे बच्चों, चलिए आगे देखते हैं, अगले प्रश्न पे चलते हैं हम। आगे है प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ में कहते हैं व्यक्ति की गरिमा एवं स्वतंत्रता को बढ़ावा देने में लोकतंत्र व्यवस्था किसी भी अन्य शासन प्रणाली से काफ़ी आगे है, विवेचना कीजिए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा और इस तरीके के प्रश्न जो है एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन बोलते हैं इनको, जो बच्चे सोच के जो है इनका आंसर लिखते हैं। ठीक है, तो चलिए इसके उत्तर को देखते हैं हम, चलते हैं इसके उत्तर पे।
तो ये आपके सामने है उत्तर नंबर आठ, जिसमें पहला पॉइंट दिया है, प्रत्येक व्यक्ति अपने साथ के लोगों से सम्मान पाना चाहता है। अक्सर टकराव तभी पैदा होते हैं जब लोगों को लगता है कि उनके साथ सम्मान का व्यवहार नहीं किया गया। सेकंड पॉइंट है, गरिमा और स्वतंत्रता चाहे लोकतंत्र का आधार है, ठीक है। तो कह सकते हैं कि गरिमा और स्वतंत्रता जो है ये लोकतंत्र का आधार होती है। लोकतंत्र व्यवस्था में जब एक बार सिद्धांत के रूप में इस बात को स्वीकार कर लिया जाता है तो इसे वैधानिक और नैतिक रूप से अपनी प्रति गलत मान्यता और व्यवहारों के खिलाफ संघर्ष करना आसान हो जाता है। फोर्थ पॉइंट इसमें आगे बताया गया है, फोर्थ पॉइंट में देखिए, लोकतांत्रिक व्यवस्था में व्यक्तिगत आज़ादी और गरिमा ना तो वैज्ञानिक रूप से वैज्ञानिक रूप से है और ना ही नैतिक रूप से, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में जो है ये व्यक्ति की गरिमा और उसकी स्वतंत्रता पर काफ़ी जो है ध्यान दिया जाता है, क्योंकि व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा लोकतंत्र का एक आधार होती है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में व्यक्ति की व्यक्तिगत गरिमा और स्वतंत्रता का बहुत ध्यान रखा जाता है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। आगे है प्रश्न नंबर नौ। तो प्रश्न नंबर नौ में देखिए क्या पूछा गया है, सेक्शन नंबर सी यहाँ से शुरू हो जाता है। कहते हैं राजनीतिक दल लोकतंत्र की आवश्यक शर्त है, उपयुक्त तर्कों के माध्यम से कथन को स्पष्ट कीजिए। ये पाँच नंबर से हमसे पूछा गया है। और इसी के साथ ऑप्शन में एक सवाल और है, कहते हैं किसी एक राष्ट्रीय दल के विचारधारात्मक विचारधारात्मक तत्वों और नीतियों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो ये हमसे पूछा गया है और पाँच नंबर का ये सवाल है। तो इसके उत्तर को देखते हैं प्यारे बच्चों। तो ये आपके सामने है आपका उत्तर नंबर नौ। जैसे पहला पॉइंट दिया है, राजनीतिक दलों का उदय प्रतिनिधित्व पर आधारित लोकतंत्र व्यवस्था के उभार के साथ जुड़ा है। बड़े समाज के लिए प्रतिनिधित्व आधारित लोकतंत्र की जरूरत होती है और जब समाज बड़े और जटिल हो जाते हैं तब उन्हें विभिन्न मुद्दों पर अलग-अलग विचारों को समेटने और सरकारों की नज़र में लाने के लिए किसी माध्यम या एजेंसी की ज़रूरत होती है। इसके बाद थर्ड पॉइंट में दिया हुआ है, विभिन्न जगहों से आए प्रतिनिधियों को साथ करने की ज़रूरत होती है ताकि एक जिम्मेदार सरकार का गठन हो सके। इसके बाद राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं, सरकार के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और सरकार के संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है। लास्ट पॉइंट, चुनाव हारने की स्थिति में राजनीतिक दल विरोधी दल की भूमिका निभाते हैं, जनमत निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है। तो ये बोल सकते हैं कि राजनीतिक दलों की अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो राजनीतिक दल जब बहुमत में होते हैं तो वो एक सरकार बनाते हैं और जब वो बहुमत में नहीं होते तो विपक्षी के रूप में सरकार की सरकार के ऊपर नियंत्रण रखते हैं ताकि सरकार जो है वो तानाशाह ना हो जाए, ठीक है। तो राजनीतिक दल दलों की कह सकते हैं कि लोकतंत्र में एक अलग ही प्रमुख भूमिका होती है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अथवा में एक और प्रश्न पूछा गया है जिसमें राजनीतिक दलों के नीतियों के बारे में पूछा गया है। तो इसमें देखिए राजनीतिक दल की कुछ नीतियों का उल्लेख किया गया है। जैसे फर्स्ट पॉइंट में क्या बोला गया है, संविधान के मूल ढांचे की रक्षा करना। ये हर एक राष्ट्रीय दल जो है उसकी उसकी एक नीति है, उसकी एक विचारात्मक तत्व होता है। संघीय प्रणाली को मजबूत करना, देश में रहने वाले गरीबों के उत्थान के लिए नीतियों का निर्माण करना, गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले लोगों के लिए योजनाएं बनाना, राष्ट्र विरोधी ताकतों पर नियंत्रण लगाना, देश की प्रति व्यक्ति और आर्थिक विकास को मजबूत करना, ठीक है। आगे देश के बाहरी और आंतरिक सुरक्षा को मजबूती देना, ठीक है। तो अगर कोई भी राष्ट्रीय दल है तो उस राष्ट्रीय दल की ये प्रमुख नीतियाँ रहती है जिसके आधार पर वो राष्ट्रीय दल चुनाव लड़ता है, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न नंबर दस को देखते हैं। प्रश्न नंबर दस में देखिए क्या पूछा गया है, कहता है साख से आप क्या समझते हैं, साख किस प्रकार संपत्ति और ऋण जाल दोनों की भूमिका निभा सकता है, उदाहरण के साथ व्याख्या करनी है। अथवा में एक सवाल और, साख की शर्तों से आप क्या समझते हैं, ये अलग अलग लोगों के लिए किस प्रकार भिन्न हो सकती है। तो ये प्रश्न नंबर दस भी है, पाँच नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं हम। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उत्तर नंबर दस, ठीक है। तो यहाँ क्या है, उधार, ठीक है। उधार से तात्पर्य एक समिति से है जहाँ साहूकार कर्जदार को धन, वस्तुएं, सेवा मुहैया कराता है और बदले में भविष्य में कर्जदार से भुगतान करने का वादा लेता है। ऋण के द्वारा कार्यशील पूंजी की जरूरत पूरी हो जाती है, पूरी हो पाती है। ऋण उत्पादन के कार्यशील खर्चों और उत्पादन को समय पर पूरा करने में मदद करता है, इससे उत्पादक की कमाई बढ़ती है, ठीक है। आगे कहता है इस प्रकार इन महत्वपूर्ण अथवा समा सकारात्मक भूमिका अदा करता है। तो ऋण जो है कभी-कभी ये महत्वपूर्ण और सकारात्मक भूमिका अदा करता है, क्योंकि जो व्यक्ति ऋण लेता है उसकी ज़रूरत पूरी हो जाती है और उसके उत्पादन, जो भी वो उत्पादन करता है उससे उसकी कमाई बढ़ती है। तो जैसे यहाँ पर हम बात करते हैं सलीम का उदाहरण, जो कि आपको पार्ट में उदाहरण दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं अगला पॉइंट देखिए, कहता है कई बार व्यक्ति ऋण की अदायगी नहीं कर पाता और ऋणी व्यक्ति की स्थिति और बदतर हो जाती है। आम भाषा में इसे क्या बोलते हैं, कर्ज जाल बोलते हैं, इसे कर्ज जाल बोला जाता है, कर्ज जाल, ठीक है। जैसे फसल बर्बाद होने की स्थिति में सोपरा का उदाहरण, ठीक है। तो कई बार ऋण जो है वो एक ऋण जाल बन जाता है, व्यक्ति ऋण लेता है लेकिन अगर फसल बर्बाद हो जाती है, अकाल पड़ जाता है, तो जो ऋण उसने लिया हुआ है वो ऋण सारा खराब हो जाता है, डूब जाता है और उसको अपनी दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भी ऋण लेना पड़ता है। तो उस स्थिति में व्यक्ति ऋण के नीचे दबता चला जाता है, ठीक है। और इसे क्या बोला जाता है, इसे कर्ज जाल बोला जाता है, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए आगे देखते हैं। अथवा में एक और उत्तर प्रश्न था जिस पूछा गया है, तो इसके उत्तर को और देखते हैं। तो यहाँ पर जैसे फर्स्ट पॉइंट में दिया है, कहता है ब्याज दर, समर्थक जनाधार, आवश्यक कागजात, भुगतान के तरीकों को सम्मिलित रूप से ऋण की शर्त कहा जाता है। कर्ज की शर्त उधारदाता और कर्जदार की प्रकृति पर निर्भर करती है। थर्ड पॉइंट कहता है औपचारिक ऋणदाताओं की तुलना में अनौपचारिक क्षेत्र के ज़्यादातर ऋणदाता कहीं अधिक ब्याज वसूलते हैं, इसीलिए अनौपचारिक ऋण कर करदाता को अधिक महंगा पड़ता है। जो औपचारिक ऋण कर, जो औपचारिक जो कहते हैं कि ऋणदाता होते हैं उनकी ब्याज दर कम होती है, बल्कि अनौपचारिक ऋणदाता जो होते हैं उनकी ब्याज दर बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये अनौपचारिक ऋण जो है ये काफ़ी महंगा पड़ता है। इसके बाद अगला पॉइंट क्या है, अमीर परिवार औपचारिक ऋणदाताओं से सस्ता ऋण ले रहे हैं, जबकि गरीब परिवारों को कर के लिए बहुत सारा पैसा देना पड़ता है। अनौपचारिक ऋणदाताओं के लिए उधार पर आमतौर पर ब्याज की दर बहुत अधिक होती है और यह उधारकर्ताओं को आय बढ़ाने का काम ही जो है क्या कम कर पाती है, ठीक है। तो अनौपचारिक ऋण के बारे में हम बोल सकते हैं कि अनौपचारिक ऋण जो है, अगर कोई व्यक्ति इससे कर्ज लेता है, अनौपचारिक स्रोतों से ऋण लेता है, तो वो व्यक्ति धीरे धीरे कर्ज के जाल में फंसता चला जाता है, क्योंकि यहाँ पर ब्याज की दर बहुत ज़्यादा होती है और जो व्यक्ति जो है ब्याज की दर ज़्यादा होती है और उस दर के नीचे वो व्यक्ति धीरे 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 करके दबता चला जाता है, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए अगले प्रश्न पर देखते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह। चलते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न पे। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह में एक अनुच्छेद दिया हुआ है, इसको आपको पढ़ना है अनुच्छेद को, और इसमें कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर अनुच्छेद में देखिए आप, यहाँ पे एक अनुच्छेद दिया है, इसमें पहला प्रश्न जो है ग्यारह पॉइंट एक का, सर्वोच्च धर्म क्या है, अंग्रेज किसकी उपासना करते हैं, सत्याग्रह में शारीरिक बल का स्थान क्यों नहीं है, ठीक है। तो ये तीन हमसे प्रश्न पूछे गए हैं और ये पैराग्राफ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पेपर में ये आ सकता है, इसलिए इसको ध्यान से करिएगा और ध्यान से पढ़िएगा ज़रूर बेटा। तो चलिए इसके उत्तर को देखते हैं, हम चलते हैं इसके उत्तर पे। तो यहाँ आपके सामने है उत्तर नंबर ग्यारह का एक, जिसका उत्तर है अहिंसा, ठीक है। उत्तर नंबर ग्यारह का दो, युद्ध के देवता। तो अंग्रेज किसकी पूजा करते हैं? युद्ध के देवता की पूजा करते हैं, ठीक है। और सत्याग्रह का क्या अर्थ है, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है उत्तर नंबर ग्यारह पॉइंट तीन, सत्याग्रह शारीरिक बल नहीं है, सत्याग्रही को अपने शत्रु को कष्ट नहीं पहुंचाता, बल्कि वह अपने शत्रु का और ना ही वो अपने शत्रु का विनाश चाहता है। देखिए ना ही तो सत्याग्रही शत्रु को कष्ट पहुंचाना चाहता है और ना ही वो अपने शत्रु का विनाश चाहता है। सत्याग्रह के प्रयोग में दुर्भावना का कोई स्थान नहीं होता, सत्याग्रह शुद्ध आत्म बल होता है, ठीक है। तो गांधी जी जो है ये सत्याग्रह का इस्तेमाल करते थे और सत्याग्रह का जो अर्थ है उसे हम बोल सकते हैं कि एक शुद्ध आत्मबल होता है, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह, ये सॉरी प्रश्न नंबर ग्यारह तो हमने कर लिया है, अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर बारह पर, ठीक है। तो यहाँ भी हमें एक अनुच्छेद दिया हुआ है प्रश्न नंबर बारह में, ठीक है। तो इस अनुच्छेद में भी देखिए इसके कुछ, ये हम परिवहन से जुड़ा हुआ अनुच्छेद है, ठीक है, परिवहन सुविधाओं से जुड़ा हुआ अनुच्छेद है। इसमें कुछ प्रश्न दिए हैं, जैसे पहला प्रश्न हमसे पूछा गया है बारह पॉइंट एक में, संसार एक बड़े गांव के रूप में किस प्रकार परिवर्तित हो गया है। दूसरा प्रश्न है व्यापार हमारे जीवन को कैसे समृद्ध करता है, और तीसरा परिवहन संचार व्यापार एक दूसरे के पूरक क्यों है, ठीक है। तो इसके उत्तर को देखते हैं प्यारे बच्चों, चलते हैं इसके उत्तर पे। तो ये आपके सामने है उत्तर नंबर बारह पॉइंट एक, सक्षम और तीव्र गति वाले वाहन से। उत्तर नंबर बारह पॉइंट दो, व्यापार से आरामदायक जीवन के लिए सुविधाओं और साधनों में बढ़ोतरी हुई है। प्रश्न नंबर बारह पॉइंट तीन, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास के साथ व्यापार और परिवहन के क्षेत्र में विस्तृत वृद्धि हुई है। परिवहन का विकास संचार साधनों के विकास की सहायता से ही संभव हो सका। तो जैसे जैसे हमारे विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विकास हो रहा है, हम कह सकते हैं हमारे व्यापार और परिवहन में भी विस्तृत जो है वृद्धि हुई है और जो परिवहन के साधन हैं उनमें भी लगातार विकास हो रहा है, ठीक है। तो ये है आपके उत्तर बारह के एक पॉइंट एक, बारह का एक पॉइंट बारह का दो और बारह का तीन, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला जो प्रश्न है, प्रश्न नंबर हमें तेरह दिया हुआ है सेक्शन ई का, ठीक है। इसमें कहता है भारत की राजनीतिक रेखा मानचित्र में ए बिंदु अंकित किया गया है, इस बिंदु को निम्नलिखित जानकारी की सहायता से पहचानिए और इसका सही नाम जो है मानचित्र पर खींची गई रेखा पर लिखिए, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर ए दिया हुआ है, वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो देखिए जहाँ सितंबर 1920 में, देखिए 1920 में दो अधिवेशन हुए थे, एक हुआ था सितंबर में, एक हुआ था सितंबर में जो ये दिया हुआ है, और एक हुआ था दिसंबर में, ठीक है। तो हमसे किसका पूछा गया, हमसे सितंबर का पूछा गया है प्यारे बच्चों। तो जो सितंबर का जो हुआ था वो हुआ था हमारा कलकत्ता में, ये एक विशेष अधिवेशन था, ठीक है। तो कलकत्ता में हुआ था ये हमारा। और अगर हमसे दिसंबर का पूछा जाता तो बेटा ये हुआ था नागपुर में, ठीक है। लेकिन प्रश्न में हमसे क्या पूछा गया, प्रश्न में हमसे सितंबर का पूछा गया है, सितंबर का राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था। तो देखिए इसको कहाँ पर हम फिल करेंगे, तो हम सीधा मैप पे चलते हैं। ये देखिए ये हमारा मैप है, तो यहाँ पर ही देखिए ये जो लाइन आपको दिखाई गई है खींच के, यहाँ पर आप लिख देंगे कलकत्ता, ठीक है प्यारे बच्चों, कलकत्ता। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या कहता है। हम्म, तेरह पॉइंट दो में पूछा गया है हमसे, भारत के उसी राजनीतिक रेखा मानचित्र में निम्नलिखित उपयुक्त चित्रों चिन्हों से दर्शाए गए दो और नाम लिखिए, ठीक है। तो जैसे पहला हमसे पूछा गया छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन या अथवा चेन्नई पत्तन, इसके बाद दूसरे नंबर पर हैदराबाद सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। तो देखिए अगर हम शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन की बात करते हैं तो ये हमारा कहाँ पर है, ये हमारा महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र, ठीक है। और अगर हम चेन्नई की बात करते हैं तो ये हमारा तमिलनाडु, ठीक है। और अगर हम हैदराबाद सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो ये हमारा तेलंगाना में, ठीक है। तो चलिए इनको फिल करते हैं। तो चलते हैं हम मैप पे सीधा। यहाँ देखिए मैप में तो शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन, ये देखिए यहाँ पर आ जाएगा हमारा, ये महाराष्ट्र है, तो इधर आ जाएगा हमारा शिवाजी, शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई पत्तन, ठीक है। इसके बाद चेन्नई पत्तन की बात करी हमसे, तो चेन्नई पत्तन देखिए ये हमारा जो राज्य है ये है राज्य हमारा तमिलनाडु, ठीक है। तो यहाँ आप फील कर सकते हैं इसको, इधर इधर फील कर सकते हैं आप, यहाँ इस तरीके से यहाँ आप लिख सकते हैं चेन्नई, चेन्नई पत्तन, ठीक है। इसके बाद हैदराबाद सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, तो ये देखिए ये जो राज्य है हमारा बेटा ये है तेलंगाना राज्य, ठीक है। तो यहाँ आप फील कर सकते हो हैदराबाद सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क। ठीक है, तो इस तरीके से ये आप नक्शे को भर सकते हो। और जो नक्शे में मानचित्र वाले प्रश्न में पूछा गया है ये इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए नक्शा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और नक्शे की वीडियो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, आपको डिटेल वीडियो मिल जाएगी जहां पर नक्शे को और आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो ये जो हमारे प्रश्न है बेटा, ये हमारे प्रश्न पूरे हुए हैं, तेरह तक प्रश्न है। जो मानचित्र वाला प्रश्न है ये लास्ट प्रश्न है। उम्मीद करता हूँ आप बच्चों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो जो बच्चे चैनल से जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए बेटा, और दूसरे बच्चों को भी शेयर कीजिए जिससे उन बच्चों को भी फ़ायदा हो सके। तो ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी, क्योंकि इस वीडियो में प्रैक्टिस सेट पेपर को बहुत अच्छे तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप बच्चों को समझ में आया होगा और वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो बेटा दूसरे बच्चों को भी ज़रूर शेयर कीजिए और जो बच्चे चैनल से नहीं जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलेंगे फिर हम अगली वीडियो पे। Thank you.